हेलो बच्चों, यूपीएससी के इस स्पेशल सेगमेंट में आप सभी का स्वागत है। आज तक हम लोग ज्योग्राफी को पढ़ते हैं जिसमें हम बहुत ज़्यादा इरिटेट होते हैं, फ्रस्ट्रेट होते हैं, क्योंकि मैप को पढ़ाने के लिए कोई भी टीचर ऐसा नहीं है जो आपको बेहतर तरीके से मैप समझाए। देखिए, अगर आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो और ज्योग्राफी में आपने मैप नहीं पढ़ा तो शायद आप कभी ज्योग्राफी याद या समझ नहीं पाएंगे। तो याद करने का सबसे अच्छा तरीका है मैप को पढ़ना। मैप को पढ़ने के लिए आप भी ऐप पे जाके कई सारे मैप्स मिल जाते हैं, डिजिटल होते हैं, डाउनलोड करिए, उनको पढ़ने की कोशिश करिए ताकि आप बेहतर तरीके से याद कर पाएँ। ज्योग्राफी बिना मैप के नहीं होती। तो आइए आज अपना पहला सेगमेंट याद करते हैं और पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे पामीर नॉट की और वहां से निकलने वाली रेंजेस की। हिमालय को हमने दो भागों में बांटा है। अगर आप कभी ध्यान से देखेंगे हिमालय को तो बेटा हिमालय जो है वो दो भागों में बांटा गया है। इन दो भागों को आपको हमेशा याद रखने की जरूरत है, ठीक है। इसमें पहले भाग को हम बोलते हैं ट्रांस हिमालय। क्या बोलते हैं बच्चों? ट्रांस हिमालय। पहले पढ़ लेते हैं फिर हम मैप पे जाते हैं, ठीक है। पहली बात को हम कहते हैं ट्रांस हिमालय और दूसरे भाग को बोलते हैं हिमालय। अभी थोड़ी देर में आपको पता चलेगा हिमालय और ट्रांस हिमालय में अंतर क्या है। ट्रांस हिमालय का मतलब है हिमालय श्रृंखला से पहले के जो माउंटेन थे, मतलब जब यूरेशियन प्लेट से टकराए इंडियाना प्लेट, उस टाइम से पहले जो पर्वत श्रृंखलाएं मौजूद थी उनको हम ट्रांस हिमालय बोलते हैं, मतलब हिमालय से पहले की। और हिमालयन रेंजेस क्या है, जब दो प्लेटों के टकराने से एक वलित पर्वत बनता है तो उसको हिमालय बोलते हैं। तो हिमालय और ट्रांस हिमालय में काफी अंतर है। तो आज हम बात करेंगे ट्रांस हिमालय की कौन-कौन सी श्रेणियां हैं और वो किस तरीके से बनी। तो इसको बनाने से पहले हमें यहां पर ध्यान रखना है, यहां पर है पामीर का नॉट, जिससे बहुत सारी रेंजेस निकल रही हैं। तो उन रेंजेस के बारे में आज बात करेंगे कि ट्रांस हिमालय की रेंजेस कौन-कौन सी हैं। तो ये जो तीन रेंजेस हैं इनकी आज हम डिटेल में भी बात करेंगे, यही आपके एग्जाम के लिए जरूरी हैं। और इन्हीं तीन ही रेंजेस के बारे में हम बात करके फिर बाद में डिटेल में हिमालय की बात करेंगे। तो ये बिना देरी के हम इन हिमालय रेंजेस को समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप ध्यान से इन रेंजेस को यहाँ पर देखते हैं तो आपको सबसे पहली जो रेंज ये दिखती है, ठीक है, इसको बोलते हैं Karakoram रेंज। बेटा जो Karakoram रेंज है सबसे इंपॉर्टेंट रेंज थी जो आपके सामने आती है। तो अगर आप इस Karakoram रेंज की बात करेंगे तो ये Karakoram रेंज ट्रांस हिमालय की पहली श्रृंखला है जो देखिए भारत में भी है, ठीक है। इधर थोड़ा आगे जाएंगे तो हमारा जो चाइना ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके भाग में भी है कारा। और इस Karakoram रेंजेस की बहुत सारी चोटियां भी हैं जिसमें के टू एक बहुत इंपॉर्टेंट चोटी है। अगर आप के टू की बात करें तो 8611 मीटर इसकी हाइट है, इसके बारे में हम बात करते हैं। जब हम Karakoram रेंज से आगे जाते हैं और Karakoram रेंज के बाद अगर हम ध्यान से देखें इस मैप को तो आपको क्या दिखेगा? आपको ये दिखेगा कि Karakoram रेंज के बाद हमारे पास जो अगली रेंज आती है, जब ये Karakoram कर लेते हैं तो हमारे पास अगली आती है Ladakh रेंज। बेटा यही Ladakh रेंज जो है, इसी को जब हम आगे एक्सटेंड करते हैं, मतलब इसी Ladakh रेंज को जब इधर ले जाते हैं इस तरीके से चाइना की तरफ, तो यही Ladakh रेंज आगे जाके क्या बन जाती है हमारी, यही Ladakh रेंज आगे जाके कैलाश बन जाती है। और यहीं पर कैलाश मानसरोवर पर्वत है जो हिंदुओं की आस्था का एक प्रतीक माना जाता है। जब हम इस Ladakh रेंज के एक्सटेंशन को कैलाश बोलते हैं तो ये Ladakh रेंज जो है भारत में भी है और भारत से होते हुए Tibet में चली जाती है, जो आज की डेट में किसके पास है, पाकिस्तान, आ, चाइना के पास है। और इसके बाद हमारी लास्ट रेंज जो आज की हम पढ़ेंगे वो है बच्चों Zanskar रेंज। अगर Zanskar रेंज की बात करें तो Zanskar रेंज बहुत इंपॉर्टेंस हमारे लिए रखती है। Zanskar रेंज में बहुत इंपॉर्टेंट श्रृंखलाएं पाई जाती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये तीन रेंजेस जो हैं ये हमारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं। उसके बाद पीर पंजाल की भी बात कर सकते हैं, धौलाधर की भी बात कर सकते हैं, बट इनकी बात अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि हमें ट्रांस हिमालय की तीन इंपॉर्टेंट रेंजेस की बात करनी थी, इनकी आज हमने बात की। अगर आपको लेक्चर में कोई भी डाउट लग रहा हो, आपको लग रहा हो इसमें कुछ और सुधार करने की आवश्यकता है, तो हम इसका सुधार अवश्य करेंगे। पर हम कोशिश करेंगे कि आपको मैप के साथ भारत को पढ़ाएं ताकि आपको चीज़ें प्रॉपर मैनर में याद हों, आप इन चीज़ को कर पाएँ। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। God bless you all, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।